नाबालिगों के साथ रेप के लिए केंद्र सरकार द्वारा फांसी की सजा का प्रावधान किए जाने का कोई असर होता दिख नहीं रहा है। दिल्ली से सटे गुरुग्राम में नाबालिगों के साथ रेप की दो दो घटनाएं सामने आई हैं। हालांकि पुलिस ने दोनों ही मामलों में तत्परता दिखाते हुए आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। पुलिस ने बताया कि एक मामला सेक्टर सैंतीस का है, जहां सत्रह वर्षीय पीड़िता के पिता की शिकायत पर अपहरण के बाद दुष्कर्म के प्रयास का मामला दर्ज किया गया। वहीं दूसरा मामला सदर पुलिस थाना इलाके का है, जहां पंद्रह वर्षीय एक लड़की ने शादीशुदा शख्स पर शादी का झांसा देकर दो साल से शारीरिक शोषण करने का केस दर्ज कराया है। पुलिस प्रवक्ता की माने तो दोनों ही मामलों में आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है। दोनों ही मामलों में पॉक्सो एक्ट के तहत केस दर्ज कर मामले की तफ्तीश की जा रही है। पुलिस ने बताया कि सेक्टर सैंतीस में घटी घटना के संबंध में दर्ज शिकायत में कहा गया है कि मनु नाम के बदमाश ने पंद्रह वर्षीय पीड़िता को अगवा कर लिया। आरोपी किडनैप कर पीड़िता को अपने ले गया और रेप करने की कोशिश करने लगा, लेकिन लड़की ने शोर मचा दिया, जिसे सुन आस पड़ोस के लोग इकट्ठे हो गए। स्थानीय लोगों ने आरोपी को पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया। वहीं सदर थाना इलाके में घटे दूसरे मामले में दर्ज शिकायत में कहा गया है कि आरोपी अमन शादीशुदा है और और शादी का झांसा देकर वह दो हज़ार सोलह से ही पंद्रह वर्षीय लड़की से लगातार रेप की वारदात को अंजाम देता आ रहा था। पीड़िता को जब युवक के शादीशुदा होने के बारे में पता चला तो पीड़िता ने सदर पुलिस थाने में आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज करवाया। पुलिस ने दोनों आरोपियों के खिलाफ पोक्सो एक्ट के तहत मामला दर्ज कर दोनों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। उल्लेखनीय है कि गुरुग्राम में जनवरी से अब तक तकरीबन 50 मामले नाबालिगों के साथ यौन शोषण के दर्ज हो चुके हैं, जो साइबर सिटी में नाबालिगों की सुरक्षा को लेकर गंभीर चिंता की बात है।